Hi guys, welcome back to my channel all in help and tricks. तो गाइस आज की वीडियो में आप लोगों को मैं जो Loan एप्लीकेशन का review दूंगा, इस एप्लीकेशन का नेम है Instant Personal Loan. तो गाइस इस एप्लीकेशन पे Loan अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को आप लोग जरूर इन तक देखिएगा। इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं इस एप्लीकेशन का Loan प्रोसेस लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊंगा और साथ ही साथ ये बताऊंगा कि instant personal loan application real है या फेक है और ये एप्लीकेशन Loan प्रोवाइड करता है कि नहीं और आप लोगों को इस एप्लीकेशन पे Loan के लिए अप्लाई करना चाहिए या नहीं चाहिए। तो guys instant personal loan application को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस इस टाइप का आ जाएगा और यहाँ पे आप लोगों को डिफरेंट डिफरेंट टाइप का Loan दिखने को मिल जाएगा, जैसे कि personal loan, business loan, two wheeler loan, car loan, home loan, professional loan. तो ये पे Personal Loan को चूज़ कर लेते हैं। Personal Loan को चूज़ करने के बाद आ जाएगा लॉगिन का ऑप्शन। लॉगिन करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा, maximum loan amount up to five lakh और नीचे आप लोगों को अप्लाई नाउ का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। तो ये पे क्लिक करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा, कंप्लीट योर केवाईसी। तो गाइस ये पे आप लोगों को पहले Loan अमाउंट और टेन्योर डे चूज करना होगा। तो गाइस सपोज आप लोगों ने इस एप्लीकेशन की तरफ से फाइव लाख Loan सिक्सटी मंथ के लिए सिलेक्ट किए, ठीक है। फिर आप लोगों को प्रोवाइड करना होगा KYC documents. KYC documents provide करने के बाद लास्ट में फिल करना होगा banking information. Banking information fill करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा, you have submitted KYC for a personal loan of five lakh rupees. तो गाइस ये पे आप लोगों को वेट करना होगा। वेट करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा, congratulation your loan has been approve और नीचे आप लोगों को एक सर्विस चार्ज दिखने को मिल जाएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़। तो गाइस ये भी ये कहा जाता है कि अगर कोई Instant Personal Loan application की तरफ से फाइव लाख Loan सिक्सटी मंथ के लिए लेना चाहते हैं तो पहले एक सर्विस चार्ज पे करना होगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ और सर्विस चार्ज पे करने के लिए आप लोगों को इस एप्लीकेशन की तरफ से प्रोवाइड किया गया बैंक डिटेल्स दिखने को मिल जाएगा। तो गाइस अभी बात यह है कि अगर आप लोग Instant Personal Loan application की तरफ से फाइव लाख Loan पाने के लिए पहले twenty five thousand rupees service charge pay कर देते हैं तो आगे जाके आप लोगों को Loan भी नहीं मिलेगा और आप लोग Loan के लिए जो भी अमाउंट सर्विस चार्जेस पे करेंगे वो भी पूरा का पूरा लॉस हो जाएगा। क्योंकि guys instant personal loan application एक टोटली fake loan application है और ये एप्लीकेशन लोगों को ज़्यादा Loan अमाउंट देने के नाम पे सिर्फ लोगों से सर्विस चार्ज ले लेता है और आगे जाके Loan प्रोवाइड नहीं करता है। और guys instant personal loan application के बारे में प्ले स्टोर में वन स्टार रेटिंग पे जितने सारे review दिए गए हैं हर एक review पे साफ साफ कह दिया गया है कि Instant Personal Loan application एक फेक एप्लीकेशन है। तो पहला review देख सकते हैं फ्रॉड ऐप और इन्होंने इस एप्लीकेशन पे Loan के लिए two thousand eight hundred rupees pay कर चुके हैं, बट आगे जाके इस एप्लीकेशन की तरफ से Loan नहीं मिला है। नीचे और व्यू पे ये कहा गया है कि completely fake, I lost fifteen thousand rupees. तो गाइस देख सकते हैं इन्होंने इस एप्लीकेशन पे Loan के लिए फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ पे कर चुके हैं, बट आगे जाके इस एप्लीकेशन की तरफ से Loan नहीं मिला है। नीचे और व्यू देख सकते हैं फ्रॉड ऐप और इन्होंने भी इस एप्लीकेशन पे Loan के लिए फाइव थाउजेंड रुपीज़ पे कर चुके हैं, बट आगे जाके इस एप्लीकेशन की तरफ से Loan प्रोवाइड नहीं किया गया है। नीचे और व्यू पे ये कहा गया है कि फ्रॉड ऐप। तो guys instant personal loan application के बारे में प्ले स्टोर में वन स्टार रेटिंग पे जितने सारे review दिए गए हैं review देख के आप लोगों को पता चल गया होगा कि Instant Personal Loan application एक फेक एप्लीकेशन है। तो guys instant personal loan application एक फेक एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन पे Loan के लिए अप्लाई ना करें और Loan के लिए पहले एडवांस पैसा पे ना करें। और गाइस आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हर किसी को इस एप्लीकेशन का असलियत पता चले और ये एप्लीकेशन आगे जाके किसी के साथ Loan के नाम किसी भी तरह की फ्रॉड ना कर सके। तो गाइस यही था आज का एक छोटा सा अंक ही। तो आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।